लखनऊ की नवाबी कोठियां शीर्षक के अंतर्गत आज हम नवाबी काल में कोठी हयात बख्श से लेकर राजभवन तक के सफर का पांचवां भाग प्रस्तुत करेंगे। कोठी हयात बख्श का निर्माण 1790 में नवाब सादत अली खान द्वारा कराया गया था। फ्रांसीसी मेजर जनरल क्लाउड मार्टिन ने इसे डिजाइन किया। नवाबों के समय बनी कोठियां आदर्श भारतीय वास्तुकला से भिन्न थीं। वे आमतौर पर दो मंजिलें, लॉन, सादी दीवारें, अपने डिजाइनों में गौथ के संकेत और समान बिंदु प्रदर्शित करते थे। कोठी हयात बख्श यूरोपीय वास्तुकला को दर्शाती है, जो समृद्ध हरे आवरण और विशाल लॉन से घिरा हुआ है। नवाब सादत अली खान को मार्टिन द्वारा निर्मित यूरोपीय शैली की इमारतों का विशेष शौक था। यही कारण है लखनऊ की अनेकों कोठियां फ्रांसीसी वास्तुकार मेजर जनरल क्लाउड मार्टिन द्वारा डिजाइन व निर्मित की गई थी। अपने हुनर के कारण मार्टिन नवाब आसिफुद्दौला के दरबार में प्रमुख बन गए। यही कारण है कि मार्टिन ने इस शहर को अपना स्थायी निवास चुना। यूपी सरकार की एक साइट पर लिखा है, कोठी हयात बख्श उन दोनों की साझेदारी में बनाई गई कला का एक ऐसा नमूना है जो भारतीय वास्तुकला व यूरोपीय वास्तुकला दर्शाती है। दीवान खाने के अंदर शाही सुनहरे रंग की छटा के बीच फूलों की मेहराबें हैं। हरी और सुनहरी दीवारें और शानदार झूमरों वाली छत इस महल की सुंदरता को बढ़ा देती है। सन 1830 में बादशाह नसरुद्दीन हैदर के शासन में कर्नल रॉबर्ट्स ने इस कोठी में निवास किया। इस महल का संबंध अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह से भी है। सर हेनरी लॉरेंस अक्सर यहाँ आते थे। कर्नल इंग्लिश और बाद में मेजर जॉन शो बैंक के कब्जे में ये छावनी क्षेत्र का हिस्सा रहे। उस समय कोठी को बैंक कोठी और उससे सटी सड़क को बैंक रोड के नाम से जाना जाने लगा। मेजर हडसन ने कोठी हयात बख्श में अंतिम सांस ली। बाद में कोठी ब्रिटिश सेना का मुख्यालय बन गई। भारतीय स्वतंत्रता सेनानी अक्सर यहाँ रहने वाले उपनिवेशवादियों पर हमला करते थे। जैसे ही औपनिवेशिक युग समाप्त हुआ, कोठी भारतीय राज्यपालों का घर बन गई और इस प्रकार इसे गवर्नर हाउस कहा जाने लगा। बाद में इसे संयुक्त प्रांत आगरा और अवध के राज्यपाल के लिए आधिकारिक निवास के रूप में घोषित किया गया। आजादी के बाद इस भवन का नाम बदलकर राजभवन कर दिया गया। विभिन्न राज्यपालों के काल में महल को और अधिक सुंदर बनाने के लिए कई बदलाव किए गए। इसकी भव्यता को संरक्षित रखने के लिए 1918 में इसके प्रवेश द्वार पर धनुष, बाण, गंगा, जमुना और सरस्वती नदियों की मूर्तियां और छलांग लगाने वाली मछलियों का एक जोड़ा सुशोभित है, जो आज तक उत्तर प्रदेश की आइकॉनिक सील है। इसकी अपनी कहानी है। कहते हैं जब सादत अली खान फर्रुखाबाद से गंगा, सरयू नदी पार कर नाव द्वारा लखनऊ आ रहे थे तो मछलियों का एक जोड़ा उनकी गोद में कूद गया।
उन्होंने इसे एक अच्छे शगुन के रूप में लिया और मछली को अवध प्रांत के प्रतीक के रूप में अपनाया। एक संगमरमर की छतरी यहाँ के भव्य बगीचे को सुशोभित करती है। हयात बख्श कोठी से राजभवन तक के 200 वर्ष के सफर में भारत में राजतंत्र से प्रजातंत्र की स्थापना की कहानी है। स्वतंत्रता प्राप्ति के मध्य सरोजनी नायडू इसी राजभवन में स्वर्गलोक वासी हुई। पंडित नेहरू शोक संवेदना प्रदर्शित करने यहाँ आए थे। मेजर हडसन भी इसी भवन में स्वर्गलोक सिधारे थे। अगर पोस्ट पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और प्रेस्क्राइब कर कमेंट अवश्य करें।